नमस्कार किसान भाइयों, Best Gyan point B channel पर आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम मध्यम अवधि की चार पॉपुलर हाइब्रिड धान की किस्म के बारे में जानकारी देंगे, जिनको भारतवर्ष में कई क्षेत्रों में किसान भाइयों द्वारा लगाया जाता है और काफ़ी अच्छा उत्पादन भी प्राप्त किया जाता है। ये धान की किस्में अपने आप में मध्यम अवधि में सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाली किस्में हैं। इन किस्मों की क्या क्या विशेषताएं हैं, संपूर्ण जानकारी देंगे। साथ ही वीडियो के अंत में हम किसान भाई नर्सरी कैसे लगाएं व शुरुआती खाद प्रबंधन कैसे करें, इसकी भी जानकारी देंगे। बस वीडियो को आपको शुरू से अंत तक देखना है और जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो के नीचे दी गई लाल कलर की बटन को दबा दें, वो बगल की बेल आइकन घंटी भी बजा दें, जिससे खेती संबंधित नई नई वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। शुरू करते हैं। सबसे पहली जो हाइब्रिड धान है वो है जेके सीड कंपनी की बीस बयासी। इसके पकने की अवधि की बात करें तो यह किस्म एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस दिन में पककर तैयार हो जाती है। यह मध्यम अवधि की उच्च पैदा दे पैदावार देने वाली हाइब्रिड धान है। बात करें इसके दाने के आकार की तो इसका दाना लंबा, बोल्ड, वजनदार दाना होता है, जिससे किसान भाइयों को बाजार में इसका भाव भी काफ़ी अच्छा मिलता है। इसके पौधे की जड़ मजबूत होती हैं, जिससे विपरीत परिस्थितियों में भी धान गिरती नहीं है। बात करें इसकी बालियों की तो इसकी बालियां लंबी होती हैं। इसकी बाली लगभग तीस सेंटीमीटर की होती है, जिससे दानों का भराव अच्छा होता है। बात करें एक हज़ार दानों का वजन का तो इसके एक हज़ार दानों का वजन तीस ग्राम होता है। कम बारिश में भी उच्च पैदा दे पैदावार देने वाली यह हाइब्रिड किस्म है। जेके बीस बयासी की रोपाई विधि या सीड ड्रिल विधि से भी आ, बोनी किसान भाई कर सकते हैं। जेके बीस बयासी सूखे के प्रति सहनशील धान है। जेके बीस बयासी में कल्लों की संख्या अधिक आती है। बात करते हैं इसके बीज दर की तो ट्रांसप्लांटिंग यानी रोपाई के लिए छह किलोग्राम प्रति एकड़ पर्याप्त होता है। यदि आप डायरेक्ट सीडलिंग यानी डी एस आर पद्धति से इसकी बोनी करना चाहते हैं तो दस से बारह किलोग्राम प्रति एकड़ में इसका बीज दर पर्याप्त होता है। वहीं इसके उपज की बात करें तो किसान भाई अट्ठाईस से बत्तीस क्विंटल प्रति एकड़ तक इसका उत्पादन आसानी से प्राप्त करते हैं। जेके बीस बयासी रोगों के प्रति सहनशील है होती किस्म होती है। दूसरी जो किस्म है वो है Nuziveedu सीड कंपनी की Champion एन पी एच दो सौ सात। बात करते हैं इसके पकने की अवधि की तो यह किस्म एक सौ पच्चीस से एक सौ तीस दिन में पककर तैयार हो जाती है। मध्यम अवधि में उच्च पैदावार देने वाली हाइब्रिड किस्म है। बात करें इसके पौधे की ऊंचाई की तो एक सौ पाँच से एक सौ दस सेंटीमीटर इसके पौधे की ऊंचाई होती है।
यानी मध्यम हाइट का इसका पौधा होता है और विपरीत परिस्थितियों में गिरता नहीं है। यह मुख्य रूप से खरीफ के सीजन में बोई जाने वाली किस्म है। यह किस्म सूखे के प्रति भी सहनशील है। यदि किसान भाइयों के खेत में पानी की समस्या आती है तब भी यह धान पककर तैयार हो जाती है। कम पानी में भी अच्छी उपज देने वाली यह किस्म होती है। यह मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड राज्य में बोई जाती है। यह किस्म रोगों के प्रति भी सहनशील होती है। बात करें इसके उपज की तो न्यूजीवीडू की Champion एन पी एच दो सौ सात का उत्पादन तीस से बत्तीस क्विंटल प्रति एकड़ तक किसान भाई प्राप्त कर सकते हैं। वहीं बात करें इसके बीज दर की तो ट्रांसप्लांटिंग यानी रोपाई पद्धति के लिए छह किलो प्रति एकड़ और डायरेक्ट सीडलिंग यानी डी एस आर पद्धति के लिए दस से बारह किलो प्रति एकड़ के हिसाब से बीज दर इसका लगता है। तीसरी जो हाइब्रिड किस्म है वो है mahyco की उपज। mahyco की उपज बात करें कितने दिन में पककर तैयार हो जाती है तो यह हाइब्रिड किस्म एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस दिन में पककर तैयार हो जाती है। बात करें इसके दाने के आकार की तो लंबा पतला दाना इसका होता है। यह खाने में भी अच्छी क्वालिटी का की धान है। यह चिपचिपा रहित होता है इसका चावल। साथ ही किसान भाइयों को इसकी उपज भी बहुत अच्छी प्राप्त होती है। mahyco उपज रोगों के प्रति सहनशील किस्म होती है। वह कम पानी में भी अच्छी पैदावार देती है। बात करते हैं इसके उत्पादन की तो किसान भाई छब्बीस से तीस क्विंटल प्रति एकड़ तक आसानी से इसका उत्पादन प्राप्त करते हैं। बात करें इसके बीज दर की तो छह किलोग्राम प्रति एकड़ रोपाई यानी ट्रांसप्लांटिंग के लिए इसका बीज उपयुक्त है। वहीं डायरेक्ट सीडलिंग के लिए यानी डी एस आर पद्धति के लिए दस से बारह किलो प्रति एकड़ के हिसाब से किसान भाई इसका बीज उपयोग कर सकते हैं। चौथी जो हाइब्रिड किस्म है वो है कावेरी की चार सौ अड़सठ। कावेरी चार सौ अड़सठ आज के डेट में कम समय में उच्च पैदावार देने वाली हाइब्रिड धान है। यह धान किसानों के लिए वरदान साबित हो रही है क्योंकि कम समय में अच्छी उपज देने वाली यह किस्म है। इस किस्म के लिए ज़्यादा पानी की आवश्यकता भी नहीं होती है और समय से पककर तैयार हो जाती है, जिससे किसान भाइयों के लिए अगली फसल लेने में कोई दिक्कत नहीं आती है। कावेरी धान कम वर्षा वाले क्षेत्र के लिए भी उपयुक्त है। इसका दाना लंबा, बोल्ड, वजनदार होता है। इसके पकने की अवधि की बात करें तो यह किस्म एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस दिन में पककर तैयार हो जाती है। इसके कल्लों की संख्या की बात करें तो पंद्रह से बीस कल्ले इसमें निकलते हैं। इसकी वाली लंबी गुच्छेदार होती है व प्रति वाली दानों की संख्या भी अधिकतम होती है।
इसका पौधा मध्यम ऊंचाई का होता है व जड़ें मजबूत होती हैं, जिससे विपरीत परिस्थितियों में भी इसका पौधा गिरता नहीं है। बात करते हैं kavery चार सौ अड़सठ के उपज की, तो तीस से बत्तीस क्विंटल प्रति एकड़ किसान भाई इसका उत्पादन प्राप्त करते हैं। बीज दर की बात करें तो छह किलोग्राम प्रति एकड़ ट्रांसप्लांटिंग यानी रोपाई पद्धति के लिए उपयुक्त होता है। वहीं डायरेक्ट सीडलिंग यदि किसान भाई करते हैं यानी डी एस आर पद्धति से लगाते हैं तो बारह दस से बारह किलो प्रति एकड़ के हिसाब से इसका बीज दर उपयुक्त होता है। अब बात करते हैं किसान भाई नर्सरी कैसे तैयार करें। तो यदि मान लीजिए आप शाम के टाइम बीज लाते हैं तो उसको पूरी रात यानी दस से बारह घंटे पानी में भिगो दीजिए। दस से बारह घंटे बाद बीज को निकाल करके गीले जूट के बोरे में अठारह से चौबीस घंटे के लिए ढक कर रख दीजिए। अठारह से चौबीस घंटे के बाद आपका बीज पूरी तरह से अंकुरित हो जाएगा। यदि आप चाहें तो उस बीज में फंगिसाइड व इंसेक्टिसाइड से बीज उपचार भी कर सकते हैं। इससे प्रारंभिक जो रस चूसक कीट की समस्या आती है पौधे में वो देखने को नहीं मिलती है। नर्सरी कितने क्षेत्र में लगाना चाहिए, तो यदि आप मान लीजिए एक एकड़ के लिए नर्सरी लगा रहे हैं तो आप एक एकड़ का दो सौ चालीस दो सौ चालीस वर्ग मीटर या कहें तो छः डिसमिल क्षेत्र में आप नर्सरी को लगा दें। नर्सरी लगाने से पहले उसमें संतुलित मात्रा में खाद जरूर डालें, जिससे नर्सरी में पौधे स्वस्थ रहते हैं। इसके लिए आप खाद की बात करें तो डेढ़ किलो यूरिया एक एकड़ के लिए, तीन किलो डी ए पी और एक किलो पोटास, एक किलो जिंक व एक किलो सल्फर का उपयोग कर सकते हैं। बीस से इक्कीस दिन बाद ट्रांसप्लांटिंग नर्सरी से पौधे निकालकर अवश्य रूप से किसान भाइयों को मुख्य खेत में कर देना चाहिए। मुख्य खेत में बेसल डोज खाद की बात करें एक एकड़ के लिए तो पच्चीस kilo urea, D A P पचास kilo, muriate of potash तीस किलो व जिंक दस किलो अनिवार्य रूप से डाल देना चाहिए। तो किसान भाइयों, कैसी लगी जानकारी? आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई सुझाव हो तो कमेंट दें। जय हिंद, जय किसान।